Everyone, my name is Jatin Saini, welcome to civil engineering quick solution. तो आज मैं आपको ब्रिक्स के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे Composition Of Brick कि ब्रिक के अंदर होता क्या क्या है, कैसे कैसे वो बनती है। तो सबसे पहले जो इसके अंदर सबसे ज़्यादा अमाउंट में होता है वो होता है सिलिका 50 टू 60 परसेंट। उसके बाद अमाउंट होती है एलुमिना की 20 टू 30 परसेंट। उसके बाद लाइम, मैग्नीशिया, आयरन ऑक्साइड और एडमिक्सचर्स। आपको ये याद रखना है कि ब्रिक के अंदर सबसे ज़्यादा अमाउंट में क्या होता है, सिलिका, क्योंकि ये क्वेश्चन भी पूछा गया था जेई के एग्जाम में। उसके बाद हम बात करते हैं मैन्युफैक्चर ऑफ ब्रिक। तो कैसे हम इसको, ये पूरा प्रोसेस होता क्या है। इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्ले को प्रिपेयर करते हैं, उसको फाइन कर लेते हैं अच्छे से। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसकी नीडिंग करते हैं। नीडिंग मतलब उसके अंदर पानी डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, उसके अंदर की जो भी एयर है उसको रिमूव कर देते हैं। उसके बाद हम उसके अंदर क्या करते हैं, उसकी मोल्डिंग, मोल्ड के अंदर उस जो हमारा मिक्सचर है उसको मोल्ड के अंदर डाल के उसको प्रॉपर शेप एंड साइज देते हैं। उसके बाद उसको छाया में सुखाया जाता है, जिसको बोलते हैं ड्राइंग। छाया में हम उसको सुखा लेते हैं उस ब्रिक को। फिर उसको सूखने के बाद फिर उसको बर्न करते हैं, फिर उसकी करते हैं बर्निंग। तो ये प्रोसेस भी आपको याद रखना है। सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ क्ले, फिर मोल्डिंग, फिर ड्राइंग, फिर बर्निंग। इसके बाद मैं बात करूँ इसके साइज़ के ब्रिक की, तो ये आप सभी को शायद पता ही होगा कि जो इसका साइज़ होता है वो इसकी लेंथ होती है 19 सेंटीमीटर, इसकी विड्थ होती है ये 9 सेंटीमीटर और इसकी डेप्थ होती है 9 सेंटीमीटर। तो ये जनरली सबको पता होता है, जो नहीं पता होता वो होता है फ्रॉग। फ्रॉग की बात करूँ मैं, इस पोर्शन को बोलता हूँ मैं फ्रॉग। तो इस फ्रॉग की जो स्पेसिफिकेशन है वो स्टूडेंट्स को जनरली नहीं पता होती, कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो ये थोड़ी वेरी करती है। जैसे मैं इसकी लेंथ की बात करूँ, ये फ्रॉग, इसकी लेंथ की मैं बात करूँ, ये होती है एट टू टेन सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। इसकी मैं विड्थ की बात करूं, ये इसकी विड्थ है, ये इसकी विड्थ है। विड्थ की मैं बात करूं तो ये होती है 4 से 6 सेंटीमीटर। इसके बाद मैं बात करूं इसकी डेप्थ की, आप जैसे ये देख रहे हो ये इसकी डेप्थ है, ये अंदर ये नीचे, ये इसकी डेप्थ है। इसकी मैं डेप्थ की बात करूं ये होगी 1 से 2 सेंटीमीटर। तो ये आपको याद रखना है। फ्रॉग हम यूज़ करते हैं जॉइंट बनाने के लिए, अच्छा, इसीलिए हम ब्रिक के अंदर ये फ्रॉग बनाते हैं ताकि जो जॉइंट है वो प्रॉपर बने ब्रिक्स का मोर्टार के साथ और पूरी स्ट्रेंथ उसकी अच्छे से आए। उसके बाद थर्ड है इसका मोल्ड का साइज। मोल्ड का साइज ये भी आपको पता होना चाहिए। जो मोल्ड का साइज़ होता है वो ब्रिक के साइज़ से बड़ा होता है। ये क्वेश्चन भी एक बार पूछा गया था एग्जाम में कि जो साइज़ होगा वो मोल्ड का, जिसके अंदर हम ब्रिक को बनाएंगे, जिसके अंदर हम जो पूरा मिक्सचर को डालेंगे, वो कम होगा या ज़्यादा होगा या उतना ही होगा। तो ये थोड़ा ज़्यादा होता है। जैसे ये हमारी इसकी जो लेंथ थी वो 19 सेंटीमीटर थी, लेकिन जो मोल्ड होगा जिसके अंदर हम पूरा जो अपना मिक्सचर तैयार करके डालेंगे इसका शेप और साइज़ देने के लिए, इसी शेप और साइज़ के जैसा होगा वो मोल्ड लकड़ी का। तो उसकी जो लेंथ होती है उसकी लेंथ होगी 21 सेंटीमीटर उसकी लेंथ होगी और 10 सेंटीमीटर उसकी विड्थ होगी और 10 सेंटीमीटर ही उसकी डेप्थ होगी। तो आपको ये याद रखना है, 21 सेंटीमीटर उसकी लेंथ होती है और 10 सेंटीमीटर उसकी विड्थ और 10 सेंटीमीटर ही डेप्थ।
तो ये थोड़ा साइज़ उससे बड़ा होता है ब्रिक से। तो इसके बाद मैं बात करूँ टाइप्स की, टाइप्स में आता है इसका first class brick, second class brick, third class brick और एक फोर्थ क्लास ब्रिक भी होती है हमारे पास। तो ये इसके चार टाइप्स हैं। इनके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि मैं पूरी अच्छी तरह डिस्क्राइब करूंगा कि क्या क्या उसके अंदर पॉइंट्स होते हैं फर्स्ट क्लास के अंदर, सेकंड के अंदर, थर्ड के अंदर। तो इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट बात करूँ तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें कि मैं ये आपको बताऊंगा कि कैसे हम जो ब्रिक के टेस्ट करते हैं साइट के ऊपर, आप कैसे पहचान सकते हो कि ब्रिक अच्छी क्वालिटी की है, उसकी क्वालिटी कैसी है साइट के ऊपर बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के। तो वो मैं जल्दी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये हमारा कुछ एक प्रोसेस था, इसके ऊपर मैं तीन चार वीडियो और बनाऊंगा। मैं अच्छे से आपको साइट पे जाके बताऊंगा कि कैसे ये ब्रिक बनती है, क्या क्या उसके अंदर मटेरियल यूज़ होता है। तो आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.